नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel wealth saga. Ninth of July 2024। आज का जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है वो ये है, क्या सेबी के द्वारा लाए जाने वाले नए प्रपोजल्स के बाद जो छोटे ट्रेडर हैं, जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, रिटेल ट्रेडर्स हैं, छोटे-छोटे कैपिटल से ट्रेड करने वाले लोग हैं, क्या वो मार्केट से आउट हो जाएंगे? उसको डिस्कशन करने से पहले दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए कि आफ्टर ऑल ये डिसीजन लिया क्यों गया है, क्योंकि दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए 2022 में सेबी ने एक स्टडी रिलीज़ किया था जिसमें कि ये डिस्कस किया गया था कि almost 90% of the traders in F and O end up losing money, और बाकी जो 10% लोग हैं कोई बहुत बड़ा पैसा नहीं बना रहे हैं, because ultimately it is just the top two to three people, two to three percent people who are actually making money. जब 2 से 3% लोग ही पैसे बना रहे हैं तो फिर उनके दैट इज़ 97% पीपल और अदर आई वुड से कि 90% पीपल जो मनी को लूज़ कर रहे हैं उनके, आ, उनके राइट्स को सेफ गार्ड करने के लिए, उनके कैपिटल को सेफ गार्ड करने के लिए कुछ स्ट्रिक्ट एक्शंस लेने पड़ेंगे। सो बेसिकली रिड्यूस किया जाए कि ना किया जाए उसको सेपरेट करते हैं, रेगुलेट करने के लिए क्या प्रपोजल्स लाए गए हैं उसको समझ लेते हैं। अब कई सारे प्रपोजल लाए गए हैं जिसमें कि, अ, मार्जिन्स को बढ़ाने की भी बात की गई है, वीकली ऑप्शंस को रिड्यूस करने की बात कही गई जिसमें कि कहा गया है कि हर एक एक्सचेंज अपना सिर्फ एक ही वीकली ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट रखेगा। अभी आपको मालूम है अभी तो वीकली भी वीकली भी भर भर के चल रहे हैं, बैंक निफ्टी का भी चल रहा है, निफ्टी 50 का भी चल रहा है, फिर निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज का भी चल रहा है। तो वीकली ऑप्शन सिर्फ एक होगा, इस तरह का प्रपोजल है। इसके अलावा स्ट्राइक प्राइसेस को भी रिड्यूस किया जाएगा और अंडरलाइंग एसेट्स का जो प्रीमियम चार्ज किया जाता है उसको भी बढ़ाया जा सकता है। अभी जो आपको मालूम होना चाहिए जो, अ, एफ एंड ओ का जो लॉट साइज़ है वो है 5 लाख रुपीस का, जो कि बढ़ा करके हो सकता है उसको कर दिया जाए समवेयर क्लोज टू 20 लाख रुपीस। अब नाउ अगर 20 लाख किया जा सकता है दोस्तों, जो अब आज की डेट पे जो लोग ऑप्शन राइटिंग करते हैं इंक्लूडिंग मी, तो हमारा एक लॉट का जो, अ, जो पोजीशन बनता है जिस, जिससे कि हम लोग कई सारी स्ट्रैटेजीज को डिप्लॉय करते हैं। So if you have capital of 2 lakh rupees, अगर आपके पास 2 लाख की कैपिटल है, you are able to easily trade 1 lot. लेकिन अगर इस तरह के डिसीजन आएंगे then you will be requiring 4 times the capital, तो आपके पास 8 लाख रुपए होने चाहिए तभी आप एक ट्रेड ले पाएंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें क्या इसका इंप्लीमेंटेशन इतना आसान है, दोस्तों please understand this is, this is being done to regulate and not to reduce और रिमूव। दोस्तों इससे क्या होगा भाई, सिंपल चीज़, अगर 2 लाख से 8 लाख का, आ, अगर मार्जिन लिया जाएगा तो इसमें जो ट्रेडिंग एक्टिविटी है वो काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाएगी। अब इसके नेगेटिव इम्पैक्ट भी बहुत सारे हैं। अगर आप मुझसे पूछें कि इसके नेगेटिव इम्पैक्ट क्या है, पहली चीज़ तो क्या है कि गवर्नमेंट का अच्छा खासा रेवेन्यू, अच्छा खासा, आ, अच्छा खासा टैक्सेशन आता है थ्रू एफ एंड ओ ट्रेडिंग, तो वो भी रिड्यूस हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों ये तो हो गई रेवेन्यू और गवर्नमेंट का जो फ़ायदा है उसको साइड में करें। अगर हम लोग ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव में बात करें तो चूँकि कम लोग ट्रेड करेंगे तो फिर लिक्विडिटी की भी प्रॉब्लम आएगी। जब आप लिक्विडिटी की प्रॉब्लम कर रहे हैं तो जो लोग ट्रेड करते हैं जो बायर है उसको सेलर नहीं मिलेगा, जो सेलर है उसको बायर नहीं मिलेगा, क्योंकि पार्टिसिपेशन कम हो जाएगा। सो ओवरऑल एक मार्केट स्ट्रक्चर पे एक बड़ा इंपैक्ट पड़ता हुआ दिखाई पड़ सकता है। अब दोस्तों कई सारे लोग कह सोच रहे हैं कि ये इंप्लीमेंट हो गया, so it has not been implemented, these are just the recommendation. अब इसमें कई सारी रिफाइनमेंट्स अभी भी बाकी हैं। फिलहाल दोस्तों जिनको लगता है कि इसकी वजह से stock market में कोई बहुत बड़ी गिरावट या बहुत बड़ा क्रैश आने वाला है, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली जो those people who are trading big in big volumes in market, they are big players. Ultimately, uh, इस छोटे मोटे रूल से उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो जहाँ पर 2 लाख रुपए लगते थे वहाँ पर थोड़े से ज़्यादा लग जाएंगे, बट जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों ये 4 टाइम्स 5 टाइम वैल्यूएशन बनाना इज़ इंसेन, और 20 लाख रुपए का लॉट इज़ मैसिव यार। I don't think so it's going to happen and I don't think so it's going to get recommended. लेकिन फिर भी अगर रिकमेंड होता है तो उसके कुछ अलग तरीके निकाले जाएंगे, कुछ एक्स्ट्रा हेजिंग की जाएगी, लेकिन वो तब किया जाएगा जब ये रूल इंप्लीमेंट हो जाएगा। फिलहाल के लिए अभी हम लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी हमको फोकस किस पे करना है, हमें फोकस करना है कि निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक में चल क्या रहा है। सो निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक को अगर आप देखें, सो निफ्टी 50 तो फिर भी पॉजिटिव है, लेकिन निफ्टी बैंक तो बिल्कुल अपने चैनल पे ऐसे ऐसे चिपका पड़ा है, ऐसे चिपका पड़ा हुआ है जैसे कि, अ, मतलब क्या भगवान जाने क्या हो गया। तो वो चिपका पड़ा रहना क्या रीज़न भी, लॉजिक भी बिल्कुल सेम है, क्योंकि अगर ये इस लेवल को ब्रीच कर जाता है, the bulls are trying to defend Nifty, Nifty bank, uh, you know enormously, क्योंकि अल्टीमेटली अगर जैसे ही ये लेवल ब्रीच होता है तो ये निफ्टी बैंक एक बियरिश, बियरिश जोन में चला जाएगा, और अगर बियरिश जोन में चला गया तो फिर तो भाई निफ्टी बैंक को, अ, पे जो बियर्स हैं वो उसको तोड़ तोड़ के इसकी हालत ख़राब कर देंगे। इसीलिए bulls are making all the efforts to defend the levels of 52,000। फिलहाल दोस्तों आज के दिन के बारे में बात करें, 143 पॉइंट्स की तेज़ी थी, निफ्टी 50 में 112 पॉइंट्स की तेज़ी थी, लेकिन निफ्टी 50 ने आज के दिन अपने लाइफ टाइम हाइस को भी टच किया है। सिमिलरली निफ्टी बैंक में 52,568 लेवल्स पे क्लोजिंग हुई है और अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स को आज के दिन भी निफ्टी बैंक ने सस्टेन किया है। अच्छा, अगर आप मुझसे पूछें कि आज के दिन मार्केट में प्रो-, प्रेशर क्यों दिखाई पड़ रहा था, दोस्तों मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग होना एक फेज़ है, इट्स इंपॉर्टेंट। कई सारे लोग कह रहे थे सर आज तो रेलवे स्टॉक में गिरावट क्यों दिखाई पड़ रही है। भाई आप चाहते हैं कि वो डेली 10% भागें, is it making any sense to you? At least it doesn't make any sense to me. अगर हर दिन रेलवे स्टॉक सुबह उठो और 10% भाग जाएं, सुबह उठो 10% भाग जाएं, अगर ऐसा हो भी रहा तो एक दिन अगर 4% गिर गए तो फिर you should be mentally prepare to absorb such kind of scenario in the market. फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग आउट ऑफ 2300 stocks, 1100-1200 stocks डिक्लाइन कर रहे थे। एडवांसिंग stocks भी ऑल वर ऑलमोस्ट सेम, तो मार्केट में आप बुल्स और बियर्स का पलड़ा ऑलमोस्ट बराबरी का ही कह सकते हैं। ग्लोबल मार्केट्स के बारे में बात करें तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हर जगह पर लालिमा छाई हुई है, रेडनेस दिखाई पड़ रही है। यूरोपियन मार्केट्स में प्रेशर है, Dow Jones is almost flat, however Gift Nifty is showing fifteen, fifteen point five points negative movement.
आज के दिन के टॉप गेनर्स के बारे में बात रहे हैं, मारुति सुजुकी में करीब करीब साढ़े छः परसेंट की तेज़ी थी। उसके पीछे का रीज़न ये है कि यूपी में जो रोड टैक्स है, जो हाइब्रिड व्हीकल्स हैं, उस पर रोड टैक्स को ख़त्म कर दिया गया है। और सिंपल सी चीज़ है दोस्तों, जो बजट आने वाला है, budget is going to be from for for you know lower strata, basically socialist measures को ध्यान में रखते हुए फार्मर्स और एम्प्लॉयमेंट और एक सोशलिस्ट मेजर्स की तरफ ध्यान में रखते हुए बजट लाया जाएगा। और अगर सबको बेनिफिट मिलेगा, सबका साथ सबका विकास अगर होगा, तो फिर ऑफ कोर्स तो जो लोअर स्ट्राटा के ऑटोमोबाइल्स हैं, लो, लोअर स्ट्राटा का जो कंजम्पशन है वो इम्प्रूव होगा। इसीलिए अगर आप देखें तो एफ एम सी जी stocks में भी आपको पिछले कुछ दिनों से तेज़ी दिखाई पड़ रही है। इसीलिए आपको जो मिड सेगमेंट के कंपनीज़ हैं, ऑटो सेक्टर्स हैं, उसमें भी आपको तेज़ी दिखाई पड़ रही है। आईटीसी में तेज़ी थी, एम एंड एम में तेज़ी थी, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो अगर फार्मर्स को बेनिफिट मिलेगा तो फिर वहाँ पर हमको एक अच्छा खासा कंजम्पशन होता हुआ दिखाई पड़ेगा ट्रैक्टर्स के सेगमेंट में। M and M is one of the major players. और अगर मिड सेगमेंट में अगर कार्स का दोस्तों से मानो चाहे मानो, आज के दिन भी सबसे ज़्यादा कार्स मारुति की ही बिकती हैं। फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का मार्केट शेयर मारुति ने अभी भी ग्रैब कर रखा है, अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी परसेंट का। So ultimately these are going to be the major beneficiaries. Top losers के बारे में बात करें, Tata Consumers was just half a percent, zero point seven five percent down. इसके अलावा रिलायंस में माइनर सी प्रॉफिट बुकिंग थी। Shriram Finance, O N G C and Bajaj Finance were the other top losers. Last day के लास्ट एक हफ्ते के आउट परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो लीड कर रहा है ओ एन जी सी, बहुत ही स्ट्रॉन्ग चार्ट दिखाई पड़ रहा है ओ एन जी सी का। इसके अलावा Maruti, I T C, Tata Consumer, Sun Pharma are the other top out performers. Last एक हफ्ते में धुलाई किसकी हुई है? लीड कर रहा है टाइटन। अपने मंथली अपडेट के नंबर्स आए थे इनके, जो क्वार्टर के नंबर्स हैं अपडेट आए थे दोस्तों, बहुत ही पुअर, पुअर बहुत नहीं थे, लेकिन सिंगल डिजिट का ग्रोथ था, वन सिंगल डिजिट मतलब आठ नौ परसेंट के आसपास का ग्रोथ था। लेकिन स्टॉक को अगर आप देखें तो स्टॉक क्या भागा है। सो दोस्तों मार्केट क्या करेगी, मार्केट धोएगी। मार्केट ने ऑलरेडी इसमें अच्छी खासी तेज़ी को फैक्टर इन कर रखा है, लेकिन रिजल्ट्स अगर अच्छे नहीं आएंगे तो मार्केट उसको प्राइस को नीचे लेकर के आएगी। वही चीज़ दिखाई पड़ रही है। Similarly similar Shriram Finance is also four and half percent down, H D F C Bank, Bajaj Finance, Adani Enterprises are the other top under performers. कहाँ पर हायर एक्यूमुलेशन है, कहाँ पर हायर डिलीवरी परसेंटेज दिखाई पड़ रहा है, उसमें लीड कर रहा है आयशर मोटर्स। इसके अलावा Bharti Airtel, H D F C Bank, Infosys, Sun Pharma are the other stocks जहाँ पर हैवी एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ रहा है। अब दोस्तों कई सारे लोग H D F C bank को लेकर के विचलित थे, पैनिक थे कि हाँ H D F C bank में बहुत बड़ी गिरावट हो सकती है। तो दोस्तों H D F C bank का मैंने आपको रीज़न बता दिया था गिरावट का कि अगर सारा का सारा पैसा एस I P में जाएगा, लोग एफ डी करेंगे नहीं, तो जो एफ डी विजा we loan का जो रेशो है वो गड़बड़ा जाएगा, उसका जो मेजर नुकसान पहुंचेगा वो बैंकिंग stocks को ही पहुंचेगा। और ये तब तक सुधरेगी नहीं हालात जब तक इंटरेस्ट रेट्स कम नहीं होते, एफडी के इंटरेस्ट रेट्स ज़्यादा नहीं होते।
इंटरेस्ट रेट कम होगा, लोग लोन ज़्यादा लेंगे, फिर क्या होगा, बैंक्स थोड़ा सा अपने डिपॉजिट्स के प्राइसेस को भी बढ़ाएंगे, तो ओवरऑल बैंकिंग सिस्टम तभी सुधरेगा। फिलहाल दोस्तों निफ्टी 50 के बारे में बात करें तो निफ्टी 50 का ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव ही दिखाई पड़ रहा है। इनफैक्ट आज के दिन का जो कैंडल फॉर्म हुआ है, जिस तरह से आज के दिन की मार्केट में क्लोजिंग हुई है निफ्टी 50 की, ऑलमोस्ट डे हाई के आसपास, बल्कि लाइफ टाइम हाई के पास, तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये जो पॉजिटिव ट्रेंड है आगे भी कंटिन्यू रहेगा। सिमिलरली निफ्टी बैंक में भी कोई भी व्यू निकल करके नहीं आ रहा है, बल्कि अगर आप देखें तो जो पहले 52,000 के लेवल्स होते थे इंपॉर्टेंट सपोर्ट के, अब मेरे हिसाब से 52,500 हो गए, क्योंकि अल्टीमेटली मार्केट ने काफ़ी समय स्पेंड कर दिया और ट्रेंड लाइन भी ऊपर भाग गई है। अब चूँकि ऊपर भाग गई है तो जो क्रूशियल लेवल है वो 52,000 की जगह अब 52,500 हो गया है। तो अगर नज़र रखिए दोस्तों 52,500 अगर ब्रीच कर जाता है तो वहाँ से एक वीकनेस आपको एक्सपेक्ट करनी चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली ये कितने दिन, कितने दिन, ये जो पैरेलल चैनल है इसका जो अपर बैंड है यहाँ पर कितने दिन मार्केट रुकेगा। So it's going to be very very interesting how Nifty bank reacts. फिलहाल दोस्तों मार्केट में वॉलेटिलिटी की एक्सपेक्टेशन तो डेफिनेटली रखनी चाहिए till the time the budget is announced. लेकिन दोस्तों मैं आपको फिर से चेता रहा हूँ, I am trying to caution you once again कि मार्केट जब बिल्कुल रेंज बाउंड हो जाए तो फिर आपको ये एक्सपेक्ट करना चाहिए कि एक बहुत सॉलिड डायरेक्शनल मूव हो सकता है। वो किस साइड होगा दोस्तों वो तो लेवल्स को देख करके पता चल जाएगा आपको। सो, मेरे हिसाब से जो लोग बहुत ही ज़्यादा एट द मनी के आसपास क्लोज अपनी पोजीशन को क्रिएट करते चले जा रहे हैं, थोड़ा कॉशन रखिएगा, क्योंकि मार्केट ने अगर पलटी मारी तो आपको समझ में नहीं आएगा कि मार्केट किस तरफ जा रही है और आपकी पोजीशंस को आप कैसे कंट्रोल करें, स्पेशली अगर आपने सीखा नहीं है तो। और सीखना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जहाँ तक मुझे लगता है ये जो सेबी एक्सपर्ट पैनल का रिकमेंडेशन है, ये रिकमेंडेशन ही है, अभी अप्रूव नहीं हुआ है। और मेरे हिसाब से इतना बड़ा जंप तो मैं भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि 5 लाख का लॉट 20 लाख का और 30 लाख का कर दिया जाए। It doesn't make any sense to me, but anyway let's see, whatever comes we'll have to accept it. फिलहाल दोस्तों बात करें आज के F I I D I data के बारे में, तो एफ आई एस ने आज के दिन बाइंग करी है 314 करोड़ वर्थ ऑफ stocks की और डी I S की तरफ से बाइंग है 1416 करोड़ वर्थ ऑफ stocks की। तो ओवरऑल अगर आप पूछें तो नेट नेट 1700 करोड़ से भी ज़्यादा की फ्रेश बाइंग हुई है इन द मार्केट. कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ के बारे में बातचीत कर लेते हैं दोस्तों। सबसे पहला स्टॉक है एस बी आई, जिसमें कि एस बी आई ने आज के दिन एस बी आई की तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहे थे कि एस बी आई ने येस बैंक में if I am not wrong 2021 में, 2019 या 2020 एग्जैक्टली मुझे डेट नहीं याद आ रहा है, जब येस बैंक को बेल आउट किया था एस बी आई ने, तो S B I had bought 24% stake, बल्कि जितने भी मेजर बैंक्स हैं सभी ने येस बैंक में कैपिटल को इन्फ्यूज़ करके उसको रिवाइव किया था। अभी दोस्तों इस प्रकार की न्यूज़ आ रही है कि S B I 24% का स्टेक येस बैंक में सेल आउट करना चाहता है, क्योंकि सिंपल चीज़ है दोस्तों, हर एक बैंक को इस समय लिक्विडिटी की रिक्वायरमेंट है, कोई एफ डी कर ही नहीं रहा है। अगर एफ डी नहीं करेगा तो बैंक्स में पैसा आएगा ही नहीं, बैंक्स में पैसा नहीं आएगा तो लोन किसको देंगे, मतलब लोन कैसे देंगे, और लोन अगर दे नहीं पाएंगे तो सिंपल चीज़ है तो प्रॉफिट कहाँ से बनेगा। तो यही रीज़न है दोस्तों कि येस बैंक से वो निकलने की कोशिश कर रहे हैं। सो अगर ये somehow if they are able to exit it, मेरे हिसाब से is going to be very very benefit beneficial news for S B I.
ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें तो SBI is in very very small range, ये देख पा रहे हैं आप। ये दो कैंडल तो आप इग्नोर कर दीजिए, ये तो इलेक्शन वाली यूफोरिया था, इन दोनों कैंडल को अगर आप इग्नोर कर देंगे तो आप देखेंगे ये बहुत ही छोटे सी रेंज में पिछले करीब तीन चार महीने से एस बी आई ट्रेड कर रहा है, आठ सौ से साढ़े आठ सौ के जोन में, और एक बड़े मूव की तरफ बिल्कुल साफ साफ दिखाई पड़ रहा है। तो मेरे हिसाब से I am expecting something positive to come for P S U banks in budget, और वहाँ से एक बड़े मूव की एक्सपेक्टेशन है मुझे। सेकंड स्टॉक है दोस्तों लार्सन, जिसमें कि आज फिर से बड़ी न्यूज़ आई है कि करीब करीब एक हज़ार से पच्चीस सौ करोड़, वन थाउजेंड से ट्वेंटी फाइव हंड्रेड करोड़ की फ्रेश ऑर्डर्स मिले हैं लार्सन को, और, और ये नेवल ऑर्डर मिले हैं जहां पर उनको फ्लीट सपोर्ट शिप्स के कंस्ट्रक्शन करने हैं। लार्सन दोस्तों has been consolidating in the range for approximately six months now. वही पैंतीस सौ से छत्तीस सौ के जोन में ऊपर नीचे हो रहा है वो, लेकिन अल्टीमेटली ट्रेड वो इसी जोन में कर रहा है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये टाइम करेक्शन है, प्राइस करेक्शन नहीं है, क्योंकि अगर कोई स्टॉक कहीं काफ़ी समय तक एक जोन में पड़ा रहता है तो वो भी करेक्शन ही है, वो करेक्शन ही है, that is not price correction, that is a time correction. So मेरे हिसाब से that's a very very healthy way of correction. और जो लोग एक्यूमुलेट करना चाहते हैं, मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर आपको इंडिया की लॉन्ग टर्म स्टोरी पे बेट करना है, इंडिया की ग्रोथ स्टोरी पे बेट करना है, तो आपको लार्सन पे बेट करना ही पड़ेगा, नो ऑप्शन। नेक्स्ट स्टॉक दोस्तों R V N L. R V N L के बारे में बात करें तो R V N L has emerged as a lowest bidder. अगर बात करें प्रोजेक्ट की तो करीब करीब दो सौ तीन करोड़ का, two zero two point eight seven crore का फ्रेश ऑर्डर मिला है उनको फ्रॉम साउथ ईस्टर्न रेलवेज, और ऑर्डर की भरमार आर वी एन एल में लगी हुई है। कई सारे लोग आज के दिन पैनिक हो रहे थे कि आर वी एन एल आज चार पाँच परसेंट क्यों गिर गया। तो दोस्तों आर वी एन एल जब पिछले दो दिनों से दस दस परसेंट भाग रहा था तो फिर आपको कैसा लग रहा था? इनफैक्ट आज मॉर्निंग में भी स्टॉक करीब पाँच परसेंट के आसपास ऊपर था, वहाँ से थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ी है। अगर आप आर वी एन एल का चार्ट देखेंगे दोस्तों तो ये ब्रेकआउट करता है, रिट्रेस करता है, फिर ऊपर जाता है, ब्रेकआउट करता है, रिट्रेस करता है, फिर ये ब्रेकआउट करता है, रिट्रेस करता है, ऊपर जाता है, ब्रेकआउट करता है, रिट्रेस करता है। तो दोस्तों आपको अगर आर वी एन एल में चार सौ बीस से चार सौ पचास तक के रिट्रेसमेंट हो जाते हैं तो you should not be surprised, क्योंकि यहाँ से अगर आप देखें तो स्टॉक दो हज़ार चौबीस में दो सौ रुपये के प्राइस पे ट्रेड कर रहा था, वन नाइन्टी सिक्स, दो सौ, दो सौ रुपये से स्टॉक ऑलरेडी छः सौ जा चुका है इन सिक्स मंथ्स, मतलब तीन गुना, तीन गुना स्टॉक, मतलब अगर पाँच साल में भी हो जाए तो बहुत बड़ा अचीवमेंट माना जाता है। और ये स्टॉक पाँच महीने नहीं, पाँच साल नहीं, पाँच महीने में ही तीन गुना हो गए हैं। सो मेरे हिसाब से you should be थोड़ा सा कॉशन बरतने की ज़रूरत है। और अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। बी मेंटली प्रिपेयर्ड। अगर stock can retrace up to the levels of four fifty technically guarantee दोस्तों किसी चीज़ की नहीं है मार्केट में। नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों कल्याण ज्वेलर्स, जिसमें कि यूएस मार्केट में एंटर कर रहे हैं कल्याण ज्वेलर्स। मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि प्रॉफिट्स और रेवेन्यू को बढ़ाने का सिर्फ एक ही तरीका है, इनफैक्ट दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि आप अपने प्रोडक्ट के प्राइसेस बढ़ा दीजिए, है कि नहीं, या तो फिर क्या है आपको इनोवेटिव आइडियाज़ लेकर के आने पड़ेंगे। इनोवेटिव आइडियाज़ लाने के दो तरीके हैं, या तो आप इनोवेटिव प्रोडक्ट लेकर के आइए, एक नया प्रोडक्ट लॉन्च करिए जिसको कि लोग, you know, people will buy and consume, और you have to bring innovative places जहाँ आप नई बाउंड्रीज़ को जाकर के अपने प्रोडक्ट को सेल करिए। वो एक दूसरा तरीका है, तीसरा तरीका है जिससे कि आप अपने प्रोडक्ट, अपने सेल्स, अपने रेवेन्यूज़ को इम्प्रूव कर सकते हैं। वही चीज़ कल्याण ज्वेलर्स कर रहा है। कल्याण ज्वेलर्स यूएस में जाकर के अपने शोरूम्स को खोलेगा और ग्लोबल मार्केट्स में 70 नए स्टोर्स को ओपन करने की कोशिश कर रहा है। स्टॉक के बारे में बात करें दोस्तों तो स्टॉक 2024 की स्टार्टिंग में चार सौ रुपये के प्राइस पे ट्रेड कर रहा था, अभी स्टॉक 497 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। तो stock has already run up 20%। मेरे हिसाब से a long way to go for a Kalyan Jewellers, a great company, great business model. In fact मैंने भी इनके शोरूम में जाकर के बाइंग करी है और मैंने देखा इनके रेट्स काफ़ी रीजनेबल हैं। I have found their rates to be very very genuine and very very reasonable. और अच्छा खासा मेकिंग चार्ज में डिस्काउंट भी दे देते हैं। नेक्स्ट होगा दोस्तों के आर बी एल, जिसमें कि बड़ी न्यूज़ ये है कि गवर्नमेंट जल्दी ही राइस एक्सपोर्ट में जो बैन लगा उसको हटा सकती है। इसके बारे में हमने आपको मॉर्निंग अपडेट में ही बता दिया था। और stocks में आज के दिन सॉलिड तेज़ी दिखाई पड़ रही थी। अगर आप चार्ट के बारे में बात करें तो स्टॉक ने अभी रिसेंटली you know अपने हाइज, अपने लोज 280 के लेवल्स को टच करके वहाँ से बाउंस बैक लेना शुरू किया है। अब अगर बाई चांस एक्सपोर्ट हट जाता है तो ये तो एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ होगी, क्योंकि पिछले अगर आप देखें तो 2023 में इसने 300-400 के लेवल से गिर के 280 के लेवल पे गया था और पिछले करीब 3 4 5 महीने से स्टॉक स्ट्रगल कर रहा है। सो अगर बाई चांस अगर ये एक्सपोर्ट का बैन हट जाता है, स्टॉक में आपको 400 के लेवल्स फिर से दिखाई पड़ेंगे, जो कि स्टॉक का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। नेक्स्ट होगा दोस्तों मारुति, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि अच्छा खासा सेल का नंबर आने वाला है। अगर आ, क्योंकि मारुति ने सिंपल चीज़ है, आज जो, जो आर सी भार्गव हैं, चेयरमैन हैं, हेड हैं मारुति के, उन्होंने ये बोला है कि अगर बाकी सारे स्टेट्स में भी हाइब्रिड व्हीकल्स को अगर रिलैक्सेशन मिलेगा, अगर रोड टैक्स को कम कर दिया जाएगा, तो वो और भी हाइब्रिड व्हीकल्स को डेवलप करेंगे, मैन्युफैक्चर करेंगे। So that's a very positive news for Maruti. और अगर आप देखें मारुति पिछले 3-4 महीने से कंसोलिडेट भी कर रहा था। I am very positive on Maruti. जहाँ तक मुझे लगता है ये पॉजिटिव अप मूव कंटिन्यू रहेगा और budget will have much more to offer for rural people, for common people. तो मेरे हिसाब से I am very positive on Maruti. आपको कैसा लग रहा है दोस्तों स्टॉक, मुझे कमेंट्स में पक्का बताएं। वीडियो पसंद आया do not forget to smash the like button and do share with your friends. Until then, bye bye.